आजकल हर बंदे की यही ख्वाहिश है कि हमारे पास Google Adsence का अप्रूवल होना चाहिए, ठीक है। तो हम बहुत सारे मेथड्स हमें मिल जाते हैं, बहुत सारे लोग हमें बता रहे होते हैं 24 घंटे में आपको अप्रूवल मिल जाएगा, 48 घंटों में आपको अप्रूवल मिल जाएगा, कंटेंट डालो, कोई कह रहा होता है यूनिक कंटेंट डालो, कोई कह रहा होता है कॉपीराइट डालो, एआई कंटेंट डालो, कोई कहाँ से उठाने का कह रहा होता है, कोई कहाँ से उठाने का कह रहा होता है। तो भाई आज की वीडियो में आपके ये सारे मसले सॉल्व हो जाएंगे। 10-12 मिनट की ये वीडियो होगी, ठीक है। इसमें जितने मेथड हैं ए टू ज़ी आप लोगों को मैं सारे गाइड करूंगा। सबसे पहले तो बेसिक जो चीज़ें हैं उनका आप लोगों को पता होगा कि अगर हम लोगों ने Adsence पे काम करना है, अगर हम लोग प्रॉपरली इस पे काम करना चाहते हैं, जान छुड़वाने वाला काम नहीं, अगर आप लोग इसको एक प्रॉपरली अपना काम बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आप लोगों को एक होस्टिंग और एक डोमेन चाहिए होता है, ठीक है। अब इन सारी ये सारी बेसिक चीज़ें हैं, इनका आप लोगों को भी पता होगा, जो नए हैं उनके लिए मैं बता रहा हूँ कि डोमेन और होस्टिंग की हमें ज़रूरत होती है Google Adsence का अप्रूवल लेने के लिए। और हमारे पास ये कोई कंपलसरी नहीं है कि आप लोगों के पास कोई अच्छा और महंगा डोमेन होना चाहिए, कोई अच्छी और महंगी होस्टिंग होनी चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, अलबत्ता ये है कि आप लोगों के पास होस्टिंग होनी चाहिए, डोमेन होना चाहिए, और domain dot com, dot net, X Y Z, dot online सारे डोमेन चल जाते हैं, ठीक है। लेकिन जो मेन डोमेन है आपको पता है डॉट नेट या डॉट, डॉट कॉम है या एक्स वाई ज़ी है, इन पे जो है ना ज़्यादा थोड़ा सा ईजीली अप्रूवल मिल जाता है, Google Adsence वाले इसको जो है ना प्रेफर करते हैं, ठीक है। तो जब हम लोग अपनी साइट रेडी कर लेते हैं, उस पर आर्टिकल भी डाल लेते हैं, ठीक है, सारा पेजेस वगैरह भी क्रिएट कर लेते हैं, उसमें सारी चीज़ें जो हैं जो Adsence की रिक्वायरमेंट्स होती हैं हम पूरी कर देते हैं। पूरी करने के बाद जब हम एक महीने के बाद 20 दिन के बाद अप्रूवल के लिए भेजते हैं तो Adsence वाले हमारी साइट को रिजेक्ट कर देते हैं, ठीक है। अब वो रिजेक्ट क्यों करते हैं? वो सिर्फ इसलिए करते हैं कि हमारी साइट पे ट्रैफिक नहीं होती, ठीक है। हमारी साइट पे बिल्कुल भी ट्रैफिक नहीं होती। जब आप लोग अप्लाई कर रहे हो तो आप लोगों की साइट पे ट्रैफिक होना लाजमी है, बेशक वो 200 बंदा हो, 300 बंदा हो, 400 हो, 500 हो, 1000 हो, ठीक है। ये आप लोगों की ये तो कंपलसरी है, मस्ट है कि आप लोगों की साइट पे ट्रैफिक होनी चाहिए। इसका ये है कि इससे आप लोगों को जल्दी अप्रूवल मिल जाएगा। अब आप लोगों के माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि भाई हम लोग Google Adsence के लिए कहाँ से ट्रैफिक लें? Google Adsence के लिए तो ये मस्ट है कि हमारे पास जो है वो ऑर्गेनिक ट्रैफिक होनी चाहिए। तो भाई ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Google Adsence का अप्रूवल लेने के लिए आप लोग किसी एड नेटवर्क से ले सकते हैं ट्रैफिक, फेसबुक पे कंपेन रन कर सकते हैं, आप लोग डायरेक्ट ट्रैफिक भी ले सकते हैं। डायरेक्ट ट्रैफिक से मुराद ये है कि किसी को लिंक शेयर करके अगर आप लोगों के पास किसी अच्छे ग्रुप में कम्युनिटी है, आप वहाँ से ट्रैफिक ले सकते हैं। अच्छा, पहली शर्त तो ये होगी कि हमारे पास अच्छी ट्रैफिक होनी चाहिए, बाकी सारी चीज़ें जब हमारी कंप्लीट हो जाएं, आर्टिकल भी हो जाएं। और हाँ, एक और बात, ये 100% मस्ट नहीं है कि आप लोगों की वेबसाइट पे हैंड यूनिक ह्यूमन राइटिंग वाले जो है आर्टिकल होने चाहिए, ये मस्ट नहीं है। अगर आप लोगों के पास प्लेजरिज्म फ्री है, आप लोग किसी टूल को यूज़ करते हैं, कोई अच्छा टूल यूज़ करते हैं, तो भाई मैंने ये टूल्स भी सारे अपनी यूट्यूब चैनल पे वीडियोस में बताए हुए हैं, आप लोग देख सकते हैं जाके जो Adsence के रिलेटेड वीडियो हैं ये कौन कौन से टूल्स हम लोग यूज़ कर सकते हैं Adsence का अप्रूवल लेने के लिए, ठीक है। अगर आप लोगों के पास यूनिक कंटेंट होगा, ठीक है, आप उसको ऐसे अप्रूवल के लिए भेज दोगे, जब तक उस पर ट्रैफिक नहीं होगी वो अप्रूव नहीं होगा, ठीक है। और अगर आप लोगों के पास एआई कंटेंट होगा अपनी साइट पे, उस पर ट्रैफिक होगी, आप लोग उसे Adsence के लिए भेजोगे, Adsence उसे अप्रूव कर देगा, 24 घंटे में ना करेगा तो 48 घंटों में आपकी साइट अप्रूव कर देगा, ठीक हो गया। पहली शर्त तो ये थी कि ट्रैफिक होनी चाहिए। अब दूसरी इसमें यह है कि आप लोग जब भी अप्लाई कर रहे होते हैं, आप लोगों के पास एक Adsence का एक्टिव डैशबोर्ड होना चाहिए। जैसे ये मैंने सामने ओपन किया हुआ है तो ये Adsence का एक्टिव डैशबोर्ड है। इन सम केसेस ऐसा होता है कि आप लोग एक नई साइट बनाते हैं, उस पर जब अप्लाई करने लगते हैं, उसी मेल पे आप लोग अपने Google Adsence को अप्लाई कर देते हैं। तो सबसे पहले तो ये होता है कि आपका जो Adsence होता है उसको अप्रूव्ड होने में टाइम लगता है, और आजकल जो है जो डैशबोर्ड है ये बहुत मुश्किल से अप्रूव हो रहे हैं, पेमेंट का मसला बन जाता है, पेमेंट अकाउंट का मसला बन जाता है, जिसकी वजह से रिजेक्ट हो जाता है। जब Adsence ही रिजेक्ट हो जाएगा तो आप लोगों की साइट कैसे अप्रूव होगी, ठीक है। जब एक चीज़ आप लोगों के पास रेडी पड़ी हुई है, आपकी साइट रेडी है, उसके बाद आपने क्या करना है जी, एक डैशबोर्ड एक्टिव ले लेना है। और डैशबोर्ड ये जो है इतने को महंगे नहीं मिलते, चार पाँच सौ रुपये में आपको एक एक्टिव डैशबोर्ड Adsence का मिल जाएगा, ठीक है। जब भी आप लोग आप लोग करेंगे यहाँ पे अप्लाई करने से पहले आप लोगों ने एक एक्टिव डैशबोर्ड ले लेना है और इसको साथ अटैच करके इस डैशबोर्ड पे अप्लाई करना है, ठीक है। अब ये दो शर्तें, एक तो ट्रैफिक और दूसरा एक्टिव डैशबोर्ड, ठीक है। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि आप लोगों ने ट्रैफिक कहाँ से लेनी है Adsence के लिए अपनी वेबसाइट पे। तो इसके लिए ऐसे बहुत सारे टूल्स हैं, बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं जो ट्रैफिक प्रोवाइड करते हैं, जिनमें मैंने पहले एडशेरा के लिए भी आप लोगों को बताया हुआ है और पहले इस सॉफ्टवेयर का भी बताया हुआ है जो मैं अभी आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो इसके बारे में बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि ये फेक है, ये फेक है, तो भाई ये फेक बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। यहाँ पर मैं आप लोगों को इसका सारा डाटा चेक करवा देता हूँ, ठीक है। ये सॉफ्टवेयर है, यहाँ पे ये देखिए मैंने अपनी साइट ऐड की हुई है, ठीक है। इस पे टोटल व्यूज़ 480 हैं, तो ये मेरे ऑटोमेटिक जो है यहाँ पे बढ़ते रहेंगे व्यूज़। वो कैसे ऑटोमेटिक बढ़ते रहेंगे वो भी मैं आप लोगों को बताता हूँ, लेकिन सबसे पहले आप लोगों को मैं ये दिखा दूँ कि ये ट्रस्टेड भी है या नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं स्कैम एडवाइज़र वेबसाइट पर चला जाऊँगा, ठीक है। वहाँ पे जाके मैं आप लोगों को चेक करवा देता हूँ कि ये साइट जो है ट्रस्टेड भी है कि नहीं। आप लोग जब भी किसी भी साइट से ट्रैफिक ले रहे होते हैं तो आप उसको लाजमी से चेक किया करें, स्कैम एडवाइज़र पे आ जाएं और और ऐसी बहुत सारी आप लोगों को साइट्स मिल जाती हैं जहां से आप लोग ये सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो अब ये मेरे सामने ओपन हो जाती है तो मैं आप लोगों को यहाँ पे लाइव चेक करके बता देता हूँ, ठीक है। अच्छा जी, ये वेबसाइट है, इसका मैं यहाँ से लिंक कॉपी कर लूँगा, यहाँ से मैं इसका लिंक उठा लेता हूँ, ठीक है। तो वीडियो को आप लोग स्किप ना किया करो, वीडियो को स्किप करते हैं आपको समझ नहीं आती, आप लोगों की बहुत सारी चीज़ें स्किप हो जाती हैं। मैं सिंपली यहाँ पे इसको सर्च कर लेता हूँ। तो अब इसका टू पिंग आप लोग देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे आप लोगों के सामने जो है इसको सर्च किया, तो आप लोग ये देखें high trust rating, this site look safe to use, ठीक है। यहाँ पे आप लोग इसकी डिटेल देख सकते हैं। मज़ीद इसका ट्रस्ट स्कोर आप लोग यहाँ पे चेक कर लें। तो भाई यहाँ पे कोई मैंने ये खुद से नहीं ऐड किया है, ठीक है। यहाँ पे देखें, मैं आप लोगों को रिफ़्रेश करके भी दिखा देता हूँ, ये मैंने दोबारा रिफ़्रेश कर दिया है। तो यहाँ पे ये देखें, इसका ट्रस्ट स्कोर चेक करें, हंड्रेड है बिल्कुल। आप लोग इसके रिव्यूज़ भी चेक कर सकते हैं, इस साइट की सारी डिटेल यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा जी, अब बात आ गई कि हमने इसको यूज़ कैसे करना है। तो इसका यूज़ मैंने आप लोगों को पहले भी ऑलरेडी आप लोगों को मैंने वीडियो में बताया है और यहाँ पे भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है। अच्छा, एक यहाँ पे मेरे पास ये एक टैब ओपन हुआ हुआ है, इस टैब में मैंने इसको सर्च किया, सर्च करने के बाद इसका मैंने अकाउंट बना लिया, ठीक है। अकाउंट इसका बन गया मेरे पास। तो इस अकाउंट को मैंने यूज़ करना है, इसमें मैंने लिंक लगाने हैं। अब इसको हमने एक और टैब में लॉगिन करना है और सेम अकाउंट को उसी टैब में लॉगिन करना है। ऐसा नहीं है वहाँ पे कोई और अकाउंट बनाना है, सेम अकाउंट बनाना है, ठीक है। उसके लिए मैं यहाँ पे आके ये दूसरी टैब ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हमने क्या करना है जी, इसकी एक्सटेंशन ऐड करनी है। ये देखिए, मैं एक्सटेंशन वाले ऑप्शन में आ जाता हूँ, तो वहाँ यहाँ पे मैंने ये वाली एक्सटेंशन ऐड की हुई है। अब इस पर हमने अर्निंग कैसे करनी है, पॉइंट कैसे अर्न करने हैं, सिंपली मैं इस पर क्लिक करूँगा और मैं अर्न पे क्लिक कर दूंगा। अब ऑटोमेटिक ये मेरी यहाँ पे अर्निंग्स होती रहेगी, पॉइंट्स मेरे बढ़ते रहेंगे। यहाँ पे देखें ये फोर है और यहाँ पे ये ऑटोमेटिक इसके व्यूज़ इंक्रीज होते रहेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे मज़े की बात यह है कि इसमें कोई बोट ट्रैफिक नहीं होती, आप लोग इससे गूगल सर्च की ट्रैफिक भी ले सकते हैं, ठीक है। वो सारी चीज़ें मैंने डिटेल से बताई हुई, अब इस वीडियो में बताऊंगा तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी, लेंथी हो जाएगी, ठीक है। तो फिर आप लोग स्किप कर करके देखते हैं, आप लोगों को भी समझ नहीं आती। अब ये देखें यहाँ पे ये ओपन हुई हुई है, ये यहाँ पे सेकंड्स चल रहे हैं, यहाँ पे देखें, ठीक है। अब ये सेकंड्स ख़त्म होंगे, अब ये ऑटो स्क्रॉल कर रहा है, मैं इसको स्क्रॉल नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। ये सेकंड देखें ख़त्म होंगे, अब खुद ब खुद नई ऐड चल जाएगी यहाँ पे। ये देखें ये नई ऐड हमारे सामने ओपन हो गई है। अब इसको ये खुद ब खुद स्क्रॉल करेगा। ये हो गया। उसके बाद हम यहाँ पे आएंगे। अब यहाँ पे देखें मेरे 480 व्यूज़ हैं और यहाँ पे 4 पॉइंट्स पड़े हुए हैं। मैं इसको रिफ़्रेश करता हूँ तो आप लोगों के सामने सारा आ जाएगा। अच्छा, यहाँ पे आप चेक करें 16 पॉइंट्स हो गए हैं मेरे, ये देखें 16 पॉइंट्स हो गए हैं और 82 व्यूज़ हो गए हैं, 2 व्यूज़ इंक्रीज़ हो गए हैं। अब यहाँ पे मेरी इस साइड पे ये व्यूज़ जा रहे हैं, मींस के ट्रैफिक जा रही है। अब ये ट्रैफिक जो जा रही है ये भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं गूगल एनालिटिक्स को ऑन कर लेता हूँ। अच्छा जी, यहाँ पे देखें ये मेरी, ये मैंने एनालिटिक्स ऑन कर ली है। ये साइट आप लोग देख लें यहाँ पे फौजी टेक डॉट कॉम और यहाँ पे भी साइट चेक कर लें फौजी टेक डॉट कॉम। अब इस पर ये ऑटो व्यूज़ आ रहे हैं, ठीक है। ये यूज़र्स हैं। अगर मैं यहाँ पे इसके रिपोर्ट्स में आ जाता हूँ तो मैं आप लोगों को इसकी रिपोर्ट सारी दिखा देता हूँ।
यहाँ पे आप लोग चेक करें, यूज़र्स ये हैं, उसके बाद ये न्यू यूज़र्स हैं, ठीक है। और इनकी इंगेजमेंट टाइम जो है वो अपने हिसाब से आप लोग इसमें इस सॉफ्टवेयर में सेट कर सकते हैं कि आप लोगों ने कितना रखना है, तीस सेकंड रखना है, बीस सेकंड रखना है, जितना भी। और ये सारी की सारी ट्रैफिक देखें, यूनाइटेड स्टेट से भी है, सिंगापुर से भी है, यूके से भी है, ठीक है। और ये कंट्री सारी, और ये डायरेक्ट ट्रैफिक है, ठीक है। मैंने यहाँ पे डायरेक्ट लगाई हुई है, मैंने यहाँ पे जो है कोई सर्च की ट्रैफिक नहीं लगाई, डायरेक्ट ट्रैफिक लगाई हुई है, तो यहाँ पे ये ट्रैफिक काउंट हो रही है सारी, ठीक है। आप लोग इनका डेट और टाइम ये सारी चीज़ें यहाँ से चेक कर सकते हैं। पेज व्यूज़ कितने हैं, सेशन कितने हुए हैं, फर्स्ट व्यू कितने हैं, ये सारी चीज़ें आप लोग यहाँ पे देख लें, ठीक है। इसको मैं आप लोगों को रिफ़्रेश करके भी दिखा देता हूँ। ये मैंने इसको रिफ़्रेश किया, अब मैं ये अगेन आप लोगों के सामने वैसा सारा शो हो जाएगा, ठीक है। तो ये बहुत ही ज़्यादा मज़े का सॉफ्टवेयर है, इसको यूज़ करेंगे आप लोगों को मज़ा आएगा। और इसको सिर्फ आप लोग इसके लिए नहीं यूज़ कर सकते। अब देख, अच्छा जी, तो यहाँ पे मैंने आप लोगों को इसकी एनालिटिक्स भी शो कर दी हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं रियल टाइम में आ जाता हूँ, तो यहाँ पे भी कुछ टाइम बाद रियल टाइम में भी ऐड हो जाएंगे जितने भी व्यूवर हमारी साइट पे आ रहे होते हैं, तो वो भी मैं अगर हो सका तो वीडियो में ऐड कर दूँगा, ठीक है। अच्छा, अब टू फोर एट्टी टू है, अब मैं दोबारा इसको अगेन रिफ़्रेश करता हूँ तो दूसरी तरफ मेरी जो एड्स हैं वो चल रही हैं। अच्छा, फोर एटी थ्री हो गए हैं यहाँ पे, ये देखें, और यहाँ पे पॉइंट्स ट्वेल्व हो गए हैं। यहाँ मैंने कोई काम नहीं किया है। हम लोग साथ में अपना दूसरा काम भी लैपटॉप पे कर रहे होते हैं, पीसी पे कर रहे होते हैं, साथ में ये वाले दो टैब्स एक्स्ट्रा बना के हम लोगों ने ऑन कर देने हैं, ठीक है। तो ये ऑन करेंगे तो ऑन करने के साथ साथ अर्निंग भी होती रहेगी। अब मैं इसको यहाँ पे स्टॉप कर देता हूँ और यहाँ से कट कर देता हूँ, ठीक है। अच्छा जी, अब आप लोगों ने क्या किया, अपनी जो भी Adsence की साइट है उस पर ट्रैफिक दे दी और साथ आपने एक्टिव डैशबोर्ड पे अप्रूव कर दिया। इंशाल्लाह चौबीस घंटों में अप्रूव हो जाएगी आपकी साइट, नहीं तो ज़्यादा से ज़्यादा अड़तालीस घंटों में हो जाएगी। और बाकी इस ट्रैफिक को आप लोग किसी भी ए डी एक्स पे भी यूज़ कर सकते हैं, एडस्टेरा पे भी, मोनीटैग पे भी, किसी भी एड नेटवर्क पे आप लोग यूज़ कर सकते हैं और इसके आप लोग रेफरल भी बना सकते हैं। बाकी इसकी जो एक्सटेंशन है, मैंने पिछली वीडियो में मैंने जो एक लिंक दिया था, लेकिन लोगों को, बहुत सारे लोगों को, बहुत सारे जो व्यूअर हैं उनको पता नहीं चल रहा था कि हमने उस लिंक को कैसे यूज़ करना है, डाउनलोड कैसे करना है। तो अब इसकी जो एक्सटेंशन की फ़ाइल है वो मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा। आप लोगों ने सिंपल क्या करना है, उस एक्सटेंशन को आके ऐड करना है। एक्सटेंशन ऐड कैसे करते हैं वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। यहाँ पे देखें, मैं थ्री डॉट पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मैं एक्सटेंशन में आ जाऊँगा। एक्सटेंशन में आने के बाद मैनेज एक्सटेंशन पे जाऊँगा। यहाँ से सबसे पहले डेवलपर मोड ऑन करना है। ऑन करने के बाद यहाँ पे लोड अनपैक पे क्लिक करेंगे। सिंपली यहाँ से हम लोग उठा के वो वाली फाइल ऐड कर देंगे तो हमारी एक्सटेंशन ऐड हो जाएगी। ठीक हो गया जी। तो आप लोगों ने चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर लेना है, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है वो मेरे व्हाट्सएप ग्रुप का, मेरा व्हाट्सएप ग्रुप आप लोगों ने लाजमी से ज्वाइन कर लेना है। कोई भी इशू हो आप लोगों का वहाँ पे इशू सॉल्व कर देंगे इंशाल्लाह। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।